भागवत पुरान दसम सकंद चौबीसवा अध्या है इंद्र यग्य निवारन भागवत पुरान दसम सकंद चौबीसवा अध्या है इंद्र यग्य निवारन श्री शुकदेव जी कहते हैं परिक्षित भगवान श्री कृष्न बलराम जी के साथ विरिंदावन में रहकर अनेको प्रकार की लीलाएं कर रहे थे उन्होंने एक दिन देखा कि वहां के सब गोप इंद्री यग करने के तयारी कर रहे हैं भगवान श्री कृष्ण सब के अंतर्यामे और सर्वग्य हैं उन्हें से कोई बात छिपी नहीं थी वे सब जानते थे फिर भी विन्यावनत होकर उन्होंने नंद बाबा आदी बड़े बूढे गोप से गोपों से पूछा पिता जी आप लोगों के सामने यह कौन सा बड़ा भाड़ी काम कौन सा उत्सब आप उचा है इसका फल क्या है किस उत्देश ये कौन लोग किस आधना के दोरा यह यग किया करते हैं पिता जी आप मुझे यह अवश्य बतलाईए आप मेरे पिता हैं और मैं आपका पत्र ये बाते सुनने के लिए मुझे बड़ी उतकंठा भी है पिता जी जो संत पुरुष सब को अपनी आत्मा मानते हैं जिनकी द्रिष्टी में अपने और पराय का भेद नहीं है जिनका ना कोई मित्र है ना सत्रू और ना उदासीन उनके पास छिपाने की तो कोई बात होती ही नहीं परन्तु यदि ऐसी स्थिती ना हो तो रहस्य की बात सत्रू की भाती उदासीन से भी नहीं कहनी चाहिए मित्र तो अपने समान ही कहा गया है इसलिए उससे कोई बात छिपाई नहीं जाती है यह संसारी मनुष्य समझे बेसमझे अनेको प्रकार के कर्मों का अनुष्ठान करता है उनमें से समझ बूझ कर करने वाले पुरुषों के कर्म है जैसे सफल होते हैं वैसे बेसमझ के नहीं अतह इस समय आप लोग जो क्रिया योग करने जा रहे हैं वह सुख्रदों के साथ विचारत सास्त्र सम्वत है अत्वा अलौकिक ही है मैं यह सब जानना चाहता हूँ आप कृपा करके पश्ट रूप से बतलाइए नंद बाबा ने का बेटा भगवान इंद्र वर्षा करने वाले मेगों के सौमी है यह मेग उन्ही के अपने रूप हैं वे समस्त प्रानियों को तृप्त करने वाला एवं जीवन दान करने वाला जल बरसाते हैं मेरे प्यारे पुत्रहम और दूसरे लोग भी उन्ही मेग पती भगवान इंद्र की यग्यों के द्वारा पूजा किया करते हैं जिन सामग्रियों से यग्य होता है वे भी उनके बरसाए हुए शक्तिशाली जल से ही उत्पन होते हैं उनका यग्य करने के बाद जो कुछ बच रहता है उसी अन्ने से हम सब मनुष्य अर्थ धर्म और काम रूप त्रिवर्ग की सिध्धी के लिए अपना जीवन निर्वाह करते हैं मनुष्यों के खेती आदी प्रयत्नों के फल देने वाले इंद्र ही है यह धर्म हमारी कुल परमपरा से चला आया है जो मनुष्य काम लोब भै अत्वा द्वेश वश ऐसे परमपरागत धर्म को छोड़ देता है उसका कभी मंगल नहीं होता श्री शुकदेव जी कहते हैं परिक्षित ब्रह्मा शंकर आदी के भी शाशन करने वाले केशब भगवान ने नंद बाबा और दूसरे वरजवासियों की बात सुनकर इंद्र को क्रोध दिलाने के लिए अपने पिता नंद बाबा से कहा श्री भगवान ने कहा पिता जी परानी अपने कर्म के अनुसार ही पैदा होता है और कर्म के से ही मड़ जाता है उन्हें उसके कर्म के अनुसार ही सुख दुक भै और मंगल के निमित्तों की प्राप्ति होती है यदि कर्मों को हम सब कुछ ना मानकर उनसे भिन जीवो के कर्म का फल देने वाला इश्वर माना भी जाए तो वह कर्म करने वालों को ही उनके कर्म के अनुसार फल दे सकता है कर्म ना करने वालों पर उनकी प्रभुता नहीं चल सकती जब सभी प्रानी अपने अपने कर्मों का ही फल भोग रहे हैं तब हमें इंद्र की क्या आवशकता है पिता जी जब वे पुर्वशंसकार के अनुसार प्राप्त होने वाले मनुश्यों के कर्म फलो को बदल ही नहीं सकते तब उनसे प्रयोजन मनुश्य अपने सुभाव पुर्वशंसकारों के अधीन है वो उसी का अनुसरन करता है यहां तक की देवता अशुर मनुश्य आदि को लिए हुए यह सारा जगत सुभाव में ही स्थित है जीव अपने कर्मों के अनुसार उत्तम और अधं शरीरों को गरहन करता और छोड़ता रहता है मनुश्य अपने जीव अपने कर्मों के अनुशार उत्तम और अधम शरीरों को ग्रहन करता और छोड़ता रहता है अपने कर्मों के अनुशार ही यह सत्त्रू है यह मित्र है यह उदाशीन है ऐसा व्योहार करता है कहां तक कहूं कर्म ही गुरू है और कर्म ही ईश्वर दर्मों का पालन करता हुआ कर्म का ही आदर करे जिसके द्वारा मनुष्य की जीवी का सुगमता से चलती है वो उसका इस्ट देव होता है जैसे अपने विवाहित पती को छोड़ कर जार पती का शेवन करने वाली व्यविचारनी स्त्री कभी शांती लाभ नहीं करती वैसे ही जो मनुष्य अपने जीवी का का चलाने वाला एक देवता को छोड़ कर किसी दूसरे की उपासना करते हैं उससे उन्हें कभी सुख नहीं मिलता ब्रह्मन वेदों के अध्ययन अध्यापन से चत्रिय प्रित्वी पालन से वैश्य वारता वृत्ती से और शुद्र ब्रह्मन चत्रिय और वैश्यों की सेवा से अपनी जीवी का का निर्वा करें ब्रह्मन वेदों के अध्ययन अध्यापन से चत्रिय प्रित्वी पालन से वैश्य वारता वृत्ती से और शुद्र ब्रह्मन चत्रिय और वैश्यों की सेवा से अपनी जीविका का निर्वा करें वैश्यों की वारता वृत्ती चार प्रकार की है कृशी वानिज्य गोरक्षा और ब्याज लेना हम लोग उन चारों में से एक केवल गोपालन ही सदा से करते आए हैं पिता जी इस संसायर की स्थिति उत्पत्ती और अंत के कारण करमशा सत्वगुन रजोगुन और तमोगुन है यह विविद प्रकार का संपूर्ण जगत्स्त्री पुरुष के सैयोग से रजोगुन के द्वारा उत्पन होता है उसी रजोगुन की प्रेरना से मेगगन सब कहीं जल बरसाते हैं उसी से अन्य और अन्य से ही सब जीवों की जीविका चलती है इसमें भला इंद्र का क्या लेना देना है वो भला क्या कर सकता है पिता जी इस संसार की स्थिति उत्पत्ति और अंत के कारण क्रमस सत्वगुन रजोगुन और तमगुन है यह विवेद प्रकार का संपोर्ण जगत स्त्री पुरुष के संयोग से रजोगुन के द्वारा उत्पन होता है उसी रजोगुन की प्रेरणा से मेघ गन सब कहीं जल बरसाते हैं उसी से अन्य और अन्य से ही सब जीवों की जीवी का चलती है इसमें भला इंद्र का क्या लेना देना है वो भला क्या कर सकता है पिता जी ना तो हमारे पास किसी देश का रज्य है और ना तो बड़े बड़े नगर ही हमारे अधीन है हमारे पास गाउं या घर भी नहीं है हम तो सदा के वनवासी है वन और पहार ही हमारे घर है इसलिए हम लोग गवों ब्रह्मनों और गिरी राज का यजन करने की तैयारी करे इंद्र यग्य के लिए जो सामग्रियां इकट्ठी की गई है उनी से इस यग्य का अनुस्ठान होने दे अनेको प्रकार के पकवान खीर हलवा पूरी आदी से लेकर मूंग की डाल तक बनाए जाए वरज का सारा दूद एकत्र कर लिया जाए वेदवादी ब्रह्मनों के द्वारा भली भादी हवन करवाया जाए तथा उनेको प्रकार के अन्ने गौएं और दक्षिनाएं दी जाएं और भी चांडाल पतित तथा कुट्टो तक को यथा योग्य वस्तुएं दे कर गायों को चारा दिया जाए और फिर गिरिराज को भोग लगाया जाए इसके बाद खूब प्रशाद खा पी कर सुन्दर सुन्दर वस्त्र पहन कर गहनों से सज सज सजा लिया जाए और चंदन लगाकर गौव ब्राह्मन अगनी तता गिरिराज गौवर्धन की प्रदक्षिना की जाए पिता जी मेरी तो ऐसी ही सम्मती है यदि आप लोगों को रुचे तो ऐसा ही कीजिए ऐसा यग गौव ब्राह्मन और गिरिराज को तो प्रिय होता ही मुझे भी बहुत प्रिय है श्री शुकदेव जी कहते हैं परिक्षित कालात्मा भगवान की इक्षा ठीकी इंद्र का घमंड चूर चूर कर दे नंद भावा अदी गोपो ने उनकी बात सुनकर बड़ी प्रिसन्यता से स्विकार कर ली भगवान श्री कृष्ट ने जिस प्रकार यग्य करने को कहा था वैसा ही यग्य उन्होंने प्रारंब किया पहले ब्रह्मनों से स्वास्ती वाचन करा कर उसी सामग्री से गिरीराज और ब्रह्मनों को सादर भेटे दी तथा गववान को हरी हरी घास खिलाई इसके बाद नंद भावा अदी गोपो ने गववान को आगे करके गिरीराज की प्रदक्षिना की ब्रह्मनों का आश्रवाद प्राप्त करके वे और गोपियां भली भाती श्रिंगार करके और बैलों से जुतिगारियों पर सवार होकर भगवान श्री कृष्ण की लिलाओं का गान करती हुई गिरिराज जी की परिक्रमा करने लगी बगवान श्री कृष्ण गोपो को विश्वास दिलाने के लिए गिरिराज के उपर एक दूसरा विशाल शरीर धारन करके प्रकट हो गएं तथा मैं गिरिराज हूँ इस प्रकार कहते हुए सारी सामग्री आरोगने लगें बगवान श्री कृष्ण ने अपने उस स्वरूप को दूसरे वरजवासियों के साथ स्वयम भी प्रनाम किया और कहने लगें देखो कैसा अश्र है कि लिराज ने साक्चात प्रकट होकर हम पर कृपा कियें ये चाहें जैसा रूपधारन कर सकते हैं जो वनवासी जीवे इ उने ये नश्ट कर डालते हैं आओ अपना और गवों का कल्यान करने के लिए इन गिरीराज को हम नमस्कार करें इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण की प्रेरना से नंद बावा आदी बड़े गोपो ने गिरीराज गव और भ्रामनों का विदी पूर्वक पूजन किया त झालतम झालतम।